Hello students, next हम डिस्कस करेंगे एग्जांपल नंबर 15। देखो क्या कह रहा है, using property of determinants prove that conditions. Okay, first देखो आ, ये कंडीशन लेके आनी है मुझे ए प्लस बी और बाहर बी स्क्वायर। ठीक है, क्या करेंगे सबसे पहले देखो ऐसा क्या करने पर मेरे पास सिमिलर चीज बनती है। अगर मैं रो चल के देखता हूँ फिर कॉलम चल के देखूंगा, पहले रो चलो, A plus A plus A three A, two B और टी बी, टू बी कितना हो गया, थ्री बी हो गया। ठीक है भाई, ओके है मामला। इधर भी ये चीज चलो, ए प्लस ए और ये कितना हो गया, थ्री बी। यहाँ भी ये चलो, हाँ यार ये तो काम बन रहा है। अब चलो कॉलम, अगर मैं कॉलम्स को ऐड करता हूँ तो A plus A plus A, मतलब दोनों में सिमिलर कंडीशन आ रही है। आप कोई सा भी यूज कर लो ट्रिक, कोई सा भी, चाहे रो चाहे कॉलम। अगर हम रो वन में चेंज करते हैं ना, रो वन में चेंज करते हैं, row one plus row two plus row three, तो रो वन क्या हो जाएगा मेरे पास, A A A, A plus A plus two B, A plus B. Next देखो, A plus B plus A plus A plus two B, और देखो A plus two B plus A plus B plus A. अब row two as it is देखो, ए प्लस टू बी और ये ए प्लस बी, और देखो A as it is, A plus two B और फिर ए प्लस बी और A, A A A, three A और थ्री बी, यहाँ पर भी three A plus three B, यहाँ पर भी three A plus three B, A plus two B, A plus B, A as it is, A plus two B, यहाँ पर ए प्लस बी और फिर ए। बताओ यहाँ तक समझ में आया क्या? ठीक है, यहाँ तक ओके। अब क्या लेना है, कॉमन लेना है, ये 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 कॉमन निकाल दो। Taking three A plus three B, taking three A plus three B out common from row one, तो three A plus three B है, हम इसके अंदर से थ्री कॉमन निकाल लेंगे अलग से ना। यहाँ देखो वन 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 बचेगा, ऊपर देखो ए प्लस टू बी और ये ए प्लस बी, पीछे देखो ये ए प्लस टू बी, फिर ए प्लस बी और ए। अब आप इसमें से थ्री ले लो कॉमन, तो आधा काम तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, है ना। अब अपन को क्या करना है, इसको जीरो बनाने वाली कंडीशन करनी है ना। तो जीरो बनाने वाली कंडीशन के लिए क्या करें, इसमें से इसको लेस कर देते हैं, उससे क्या होगा, चलो ठीक है करके देखो। कॉलम वन के लिए अपन चेंज कर रहे हैं, column one minus column two, है ना, वन में से वन जीरो कर रहा हूँ, और कॉलम टू में भी यही अप्लाई कर दो, है ना। एक काम करो, C two minus C three, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा नीचे लिख देता हूँ इस वाले को मैं।
देखो ये थ्री है और ये ए प्लस बी है, ओके। अब देखो सी वन में से सी टू वन में से बन गया zero, A plus two B minus A, A से कैंसिल आउट हो जाएगा तो टू बी बचेगा, A plus B minus A minus two B, तो माइनस लगते ही ए से ए तो कैंसिल आउट हो गया, B minus two B minus का बी बचेगा ओनली। इधर देखो सी टू के लिए वन माइनस वन फिर से जीरो, ए माइनस, वैसे इसमें इसको लेस करना चाहिए था ना, चलो ठीक है जो भी है कोई इशू नहीं हो, तो जीरो लाना है कहीं पर भी लिया हो, A minus A minus B, तो यहाँ पर भी क्या बचा, माइनस का बी बचा। फिर A plus two B minus A, तो ये कितना हो गया, टू बी हो गया। अब इधर आ जाओ, यहाँ पर सिंगल ए है, वन है, यहाँ पर ए प्लस बी है, यहाँ पर ए है, मतलब यहाँ तक समझ में आ गया क्या। अब क्या निकाल लेता हूँ मैं, कॉमन। देखो इस पूरी रो के अंदर अगर आप कॉलम में देखोगे तो बी निकल सकता है, इसमें से भी क्या निकल सकता है, बी निकल सकता है, ठीक है। आ जाओ, तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ taking out B as common from column one and column two, है ना। तो देखो बाहर तो है मेरे पास थ्री ए प्लस बी, ये तो ठीक है, मैंने दोनों में से बी भी निकाल दिए तो बी स्क्वायर बन गया ये, है ना। अब देखो अंदर क्या बचा, दोनों में से बी, यहाँ से बी चला गया तो जीरो टू और minus one, zero two minus one, zero two minus one. यहाँ देखो zero minus one minus one, फिर वन ए प्लस बी और ये ए। अब ठीक है मामला, अब देखो दो जीरो हो गए। अब मुझे क्या करना है, केवल एक्सपेंड करने पर ध्यान देंगे अपन, है ना। तो मैं क्या कर देता हूँ यहाँ पर directly expanding along row one, तो यहाँ पर थ्री है, ए प्लस बी है और बी स्क्वायर है। अब मैं इसके अलोंग करता हूँ, है ना, तो ये A one one, A one two, A one three रहता है, तो उससे तो कोई फर्क पड़ना नहीं है वन से तो, है ना। क्या बच गया, ये हट गया, ये हट गया, two two minus one, oh sorry sorry, two minus one minus one and two, ठीक है। इसको सॉल्व करो, क्या बचा, three A plus B, B square, two two ज़ा फोर माइनस कितना हो गया वन। तो देखो ये समझ गया ना, यहाँ बीच में माइनस लगा हुआ था, इन दोनों का करा तो पॉजिटिव वन हुआ। Three A plus B, B square और थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ए प्लस बी और बी स्क्वायर। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया इस आर एच एस की कंडीशन तक आप बस आपको सिमिलरिटी देखनी है कि कैसे हमारा सॉल्यूशन बन रहा है, समझ रहे हो। आर एच एस वाली कंडीशन को थोड़ा सा ऑब्जर्व किया करो और फिर कुछ ना कुछ हिंट जरूर मिल जाएगा आपको, I am sure. Okay, next आते हैं इसके पार्ट टू पर।
अब आ जाते हैं अपन इस पर। देखो यहाँ पर भी सेम कंडीशंस क्रिएट हो रही है मेरे पास। इक्वल्स में क्या है, A plus B plus C है। तो आप पहले ये देखो मैं अलोंग रो चलूं या मतलब सॉरी हम रो का एडिशन करें या कॉलम का करें, पहले आप ये डिसाइड करो। जैसे मैं इन तीनों का एडिशन करता हूँ तो थ्री फोर फाइव ए हो जाएगा, माइनस बी और माइनस सी आ जाएगा, ठीक। और अगर ऐसे चलता हूँ तो थ्री ए में से एक ए चला जाएगा, ए के चला जाएगा, तो ओनली ए के बचेगा। यानी मुझे कहाँ चलना चाहिए, अलोंग कॉलम या अलोंग रो कॉलम। समझ में आ रहा है कैसे हिंट लगा रहा हूँ, थोड़ा फोकस करो, आपको भी क्लिक करेगा। कॉलम वन में चेंज करते हैं हम, column one plus column two plus column three. अब आ जाओ थ्री ए, एक सेकंड, यहां पर है three A minus A plus B minus A plus C, got it. नीचे देखो यहाँ पर minus B plus A plus three B minus B plus C, और देखो थोड़ा सा यहाँ पर नीचे minus C plus A minus C plus B plus three C, minus A plus B three B minus C plus B minus A plus C minus B plus C और ये थ्री सी, ठीक है। अब देखो थ्री ए में से एक ए और एक ए चला गया तो कितना बचा, ओनली सिंगल ए बचा, प्लस बी है प्लस सी है, सेम थ्री बी में से चला गया तो भी ए प्लस प्लस सी, और यहाँ पर भी सेम कंडीशन क्रिएट हो रही है। समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ आपसे। यहाँ देखो क्या है, minus A plus B three B minus C plus B, यहाँ देखो minus A plus C minus B plus C और ये थ्री सी है। अब निकालते हैं इसमें से कॉमन। तो देखो फर्स्ट चीज मेरे पास कॉमन निकल रही है, कैसे निकल रही है, थोड़ा हिंट लगा आपको, थोड़ा आइडिया लगा, ठीक है। हम निकाल लेते हैं यहाँ पर देखो, taking A plus B plus C out common from column one, तो ये क्या हो जाएगा, A plus B plus C हो जाएगा। ये क्या हुआ, minus A plus B three B minus C plus B, इधर आ जाओ, minus A plus C minus B plus C और ये थ्री सी। क्लियर है यहाँ तक सबको अच्छे से, ठीक है। अब क्या करना है आपको, अब फिर से वही कंडीशंस लेने की कोशिश करो कि हम कॉलम्स को कंपेयर करके रिड्यूस करें, जीरो लेके आने की कोशिश करें, क्योंकि मेरे पास देखो ये एक कंडीशन तो आ चुकी है ना, दूसरी कंडीशंस के ऊपर हूं मैं थोड़ा सा। देखो अगर मैं इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करता हूं, है ना, विथ मल्टीपल ऑफ ए या बी, तो बी से बी कैंसिल आउट हो जाएगा। कैसे, देखो इधर, अगर हम मुझे सी टू में चेंज करना है ना, वन में से वन करके जीरो भी आ सकता है वैसे, बट इसको इससे माइनस करेंगे तो पूरा रिड्यूस नहीं होगा, और इसको इससे करेंगे तो भी ए का कॉम्बिनेशन है नहीं मेरे पास। यहाँ मैं माइनस कर सकता हूँ वैसे, तो भी माइनस करूंगा तो ये पॉजिटिव का ए होगा, ए से कैंसिल हो गया, फिर भी बी माइनस सी बची जाएगा मेरे पास। चलो छोड़ो, चलो आ जाओ सी टू में कंपेयर करते हैं ना। सी टू के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, सी टू माइनस क्या करे, बी करे ए करे, बी करना पड़ेगा। बताओ मैंने बी क्यों किया यहाँ पर, ए क्यों नहीं किया, फिर मैं यहाँ पर पॉजिटिव लगाना पड़ता मुझे। समझ में आ रहा है ना क्या कहना चाह रहा हूँ। मैं सी टू के लिए C two minus B of C one कर रहा हूँ, तो ये सी वन में यानी वन है, वन में बी मल्टीप्लाई होगा तो ये बी से भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ऐसा करना चाह रहा हूँ। सी थ्री में भी ये चीज कर सकते हो आप, सी थ्री माइनस यहाँ पर किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको, सी थ्री में से माइनस कर दो सी ऑफ सी वन, ठीक है। अब आ जाओ, देखो ये बाहर A plus B plus C चल रहा है अभी मेरे पास, है ना। देखो ये वन वन वन, इनको छोड़ो, इधर आ जाओ, सी टू पे आओ, C two minus B of C one यानी कि minus A plus B minus B, इधर देखो थ्री बी माइनस बी, फिर इधर देखो माइनस सी प्लस बी, फिर माइनस बी, गॉट इट। इधर देखो अब सी थ्री के लिए minus A plus C minus C, फिर देखो minus B plus C minus C, फिर देखो थ्री सी माइनस सी। बताओ यहाँ तक समझ में आया सब कुछ अच्छे से। अब आपको ये रिड्यूस करना है, देखो बी से बी कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ बी से बी कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ सी से सी कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ सी से सी कैंसिल आउट हो जाएगा। अब जो बच गई वैल्यूज वो देखो आपके पास A plus B plus C बचा है यहाँ पर, यहाँ वन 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 है, यहाँ देखो ओनली नेगेटिव ए बचा, थ्री बी में से ही गया तो टू बी बचा, और इधर नेगेटिव का सी बचा, इधर क्या बचा नेगेटिव का ए बचा, यहाँ नेगेटिव का बी बचा, यहाँ पर ओनली टू सी बचा। बताओ समझ में आया क्या? ठीक है, अब क्या कर सकते हो, ज्यादा से ज्यादा आप इनको एडिशन और कर सकते हो, है ना, या फिर फिर से सब्सट्रैक्ट करोगे तो ये थ्री सी थ्री बी बन जाएगा, वापस वही कंडीशन बन जाएगी। ऐसा करने कोई सेंस नहीं रहना दो, केवल ये वाली कंडीशन जरूर जीरो हो सकती है बस एक। तो फिर मैं इसको अलोंग कॉलम वन सॉल्व कर लेता हूँ, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट स्लाइड पर लिखते हैं अपन इसको। क्या बचा देखो यहाँ पे A plus B plus C बना यहाँ पर, है ना। हम इसको एक्सपेंड कर रहे हैं, expand along column one, A plus B plus C तो है यहाँ पर, इसको छोड़ो। अलोंग कॉलम वन करेंगे तो ये होता है आपके पास, आपको पता होगा A one one, A two one, A three one, three four three four, यानी कि केवल टू वन वाली कंडीशन में नेगेटिव लगेगा, बाकी पॉजिटिव। ये हट गया, ये पूरा हट गया, है ना। तो टू बी और माइनस सी, माइनस बी और टू सी, फिर नेगेटिव वन आएगा, ये हट गया, ये हट गया, minus A minus C, minus C, minus A और टू सी, फिर पॉजिटिव ये हट गया, ये हट गया, माइनस ए टू बी, एक सेकंड, ये हट गया, ये हट गया, तो ये माइनस ए और टू बी होना चाहिए ये ना, फिर minus A minus B. Okay, अब देखो A plus B plus C करो सॉल्व इसको, कितना हो जाएगा ये फोर बी सी माइनस, फिर ये प्लस का होके फिर माइनस लग के बी सी माइनस वन, इधर देखो माइनस का टू ए सी माइनस फिर माइनस माइनस प्लस, तो माइनस का ए सी पॉजिटिव वन, इनको करेंगे तो ए बी माइनस ये ए बी हुआ, फिर माइनस और फिर ये प्लस का two A B, got it. और देखो A plus B plus C, यहाँ देखो फोर में से गया तो ये थ्री बी सी बचेगा, ठीक है, minus minus two A C minus two A C कितना हो गया माइनस थ्री ए सी, और ये पॉजिटिव हो गया थ्री ए सी हो जाएगा। यहाँ पर भी सेम चीज थ्री ए बी हो जाएगा। इन तीनों में से तीन कॉमन निकाल देते हैं, थ्री थ्री कॉमन निकाला, देखो A plus B plus C ये तो बाहर लिख दिया, अंदर क्या बच गया आपके पास, देखो ए बी मैं आगे लिख देता हूँ, बी सी उसके बाद लिख दूंगा और सी ए लिख देता हूँ इस ए सी की जगह, ताकि आपको सिमिलर दिखे बस ये कंडीशन थोड़ी सी। अब बताओ क्या समझ नहीं आया, क्लियर है? तो ये हो गया आपका RHS proved for example number 15। बस आपको सिमिलरिटी देखनी है कि आरएचएस में क्या दे रखी है, उसी से आपको हिंट लगेगा सारा का सारा, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे एग्जाम्पल 16 नेक्स्ट स्लाइड में।